Good morning students, welcome to Hindi class. I am Seema Jain. पिछले वीडियो में आप क से ज्ञ तक की बारह खड़ी का अभ्यास कर चुके हो। अब उसी के आगे इन व्यंजनों से शुरू होने वाले दो दो शब्द का अभ्यास करते हैं। तो आप स्क्रीन पे ध्यान से देखिए। इन व्यंजनों से शुरू होने वाले दो दो शब्द बनाइए, इसका अभ्यास करते हैं। क से कमल और क से कलश। कमल राष्ट्रीय फूल है और कलश पूजा में उपयोग में लाते हैं। ग से गाय और ग से गमला। गाय को गौ माता भी कहते हैं। घ से घर और घ से घड़ी। घ से घर और घ से घड़ी। ज से जाला, ज से जाला और ज से जग, जिसमें पानी भरते, ज से जग। थ से थाली, थ से थाली। थ से थर्मस, थ से थर्मस। थाली जिसमें खाना खाते हैं और थर्मस जिसमें पानी भरते हैं। त से तलवार, त से तलवार। त से ताला, त से ताला। फ से फन, फ से फन। फ से फल, जो सेहत के लिए अच्छे होते हैं, फ से फल। न से नाव, न से नाव। न से नल, न से नल। व से वन, वन का मतलब होता है जंगल, व से वन। व से वक, यह एक प्रकार का पक्षी है, व से वक। प से पान, प से पान। और प से पतंग, प से पतंग। आइए अब इन्हीं व्यंजनों से बनने वाले दो दो शब्द का एक बार पुनः अभ्यास करते हैं। ग से गाय, ग से गमला, घ से घर, घ से घड़ी, ज से जाला, ज से जग, थ से थाली, थ से थर्मस, त से तलवार, त से ताला, फ से फन, फ से फल, न से नाव, न से नल, प से पान, प से पतंग। मुझे लगता है आप इन व्यंजनों से शुरू होने वाले दो दो शब्द सीख चुके हो। इसका घर में बार बार अभ्यास करिए, घर में रहिए। अगली क्लास में फिर मिलेंगे। Bye bye.